चलते एक इंटरेस्टिंग रिसर्च की तरफ S&P 500 जो कि अमेरिका में वहाँ का जो इंडेक्स है वो लगातार हाइज पर हाइज रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बना रहा है। और इस रिकॉर्ड की क्या है डिटेल्स, क्या है पूरी रिसर्च और किस तरह के रिटर्न्स आए और किस तरह की परफॉर्मेंस रही, ये बड़ी इंटरेस्टिंग है, इसलिए आपको जानना समझना जरूरी है। आप सोचेंगे अमेरिका का है तो क्या हो गया, सब कुछ चीज है, ऐसा थोड़ी कि आपको यहीं की पसंद है, बाहर की भी, और जहाँ से अच्छी चीज मिले जरूर लेनी और समझनी चाहिए। तो वरुण तैयार है हमारे साथ पूरी डिटेल्स लेकर, वरुण बताइए।
डेफिनेटली अनिल जी तो लाइफ हाई का नया हाई बन रहा है और उस नंबर के नए हाई बन रहे हैं। तो बेसिकली हाई का हाई बन रहा है। <laughs> ये है।
ओह वाह।
राइट तो जो मतलब लगातार हाई बनाने का सिलसिला S&P में देखने मिल रहा है।
हम्म।
सो, इस साल अगर आप देखेंगे तो 69 टाइम्स S&P ने लाइफ हाई लगातार बनाए हैं। इसके पहले अगर आप देखेंगे तो सबसे नम, ज़्यादा नंबर ऑफ़ टाइम्स था 1995 में जब 77 बार लाइफ हाई जो एक साल के दौरान S&P ने बनाए थे। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो 1964 में पैंसठ बार 2017 में बासठ बार और 1961 में 53 टाइम्स S&P ने एक साल में लाइफ हाई बनाए थे। और नंबर ऑफ़ टाइम्स अगर आप रिटर्न्स देखेंगे तो 1995 में 34 परसेंट थे, इस साल करीब 27 परसेंट के आसपास के रिटर्न्स देखने मिले हैं। हालाँकि तीन चार ट्रेडिंग सेशन बाकी है तो वो जो लाइफ हाई के नंबर ऑफ़ टाइम्स का हाई था वो शायद पार ना कर पाए, लेकिन हाँ शायद सत्तर के ऊपर निकल जाएगा। लेकिन अगर आप दो तीन चीजें और देखेंगे, एक तो जब कंटिन्यूस लाइफ हाई बनाना चालू करता है S&P तो कितने समय तक बनाता है। इसके पहले हमने देखा था कि करीब करीब 1954 से 68 तक लगातार ये लाइफ हाई बनाने का जो सिलसिला था वो साल दर साल चलता रहा था, यानी कि करीब करीब 14 साल के दौरान लाइफ हाई लगातार बनते गए और इस बीच S&P ने तीन सौ पैंसठ दिन तीन सौ पैंसठ बार लाइफ हाई बनाए थे। इसके बाद 1980 से जो लाइफ हाई बनाने का सिलसिला शुरू किया 2000 तक, यानी कि 20 साल तक लगातार S&P 500 जो है वो लाइफ हाई बनाता गया। बीच में एक आध दो साल मिस हुआ होगा, करीब 504 बार जो है S&P ने लाइफ हाई बनाए थे। इस बार अगर आप देखेंगे तो जो ये सिलसिला शुरू हुआ है 2013 से शुरू हुआ था और अब 2021 है, यानी कि सात साल हो चुके हैं जब लगातार लाइफ हाइज बनाने का सिलसिला चल रहा है। देखते हैं कि पिछला रिपीट होता है। अगर पिछले ट्रेंड को हम देखेंगे तो करीब 14 से 20 साल के आसपास का ट्रेंड है जो लगातार S&P जो है वो लाइफ हाई बनाने का सिलसिला जो है वो जारी रखता है। एक और डेटा मैं आपको बता दूँ कि लाइफ हाई के जो नंबर ऑफ टाइम्स है जब बढ़ जाते हैं तो उसके अगले साल क्या होता है। अगर आप 1996 में देखेंगे, 1995 में जो 77 टाइम्स बनाए थे, अगले साल भी 39 टाइम्स S&P ने लाइफ हाई बनाया था और, और उसमें करीब 20 परसेंट का रिटर्न दिया था। 1964 में पैंसठ बार बनाया था तो 1965 में 37 टाइम्स लाइफ हाई बनाया था और उस बार करीब 9 परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया था। हालाँकि 2018 में अगर आप देखेंगे तो 2017 में 62 टाइम्स था, 2018 में 19 टाइम ही बनाया था, तो वो थोड़ा कम था और करीब 6 परसेंट के आसपास का नेगेटिव रिटर्न देखने मिला था। तो इसके लिए मैं आपको ये डेटा क्रंचिंग करके बता रहा हूँ क्योंकि इसमें दो पैरामीटर्स है देखने लायक।
देखिए ये जो सिक्स, ये जो नेगेटिव आप बता रहे हो तो साल के अंत का बता रहे होंगे।
हम्म हाँ, साल के एंड में, पूरे साल का मतलब बीच में, हाँ 19 बार लाइफ हाई बना है,
हाँ, बीच में तो, बीच में तो बना ही होगा, उन्नीस बार लाइफ हाई बना तो नेचुरली नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता।
डेफिनेटली वो तो है।
पुराने से तो हाई बना भाई इकतीस दिसंबर तक जो भी लेवल रहा होगा
हाँ हाँ वो तो
जी।
उससे तो नया हाई बनाया।
उसके तो ऊपर गए ही उन्नीस बार ना।
उन्नीस बार राइट
तो भले इकतीस दिसंबर अगला साल आने तक 2018 तक भले माइनस हो गया तो बोले उन्नीस मौके तो दिए आपको।
हाँ एंड टू एंड माइनस हो गया। उन्नीस मौके दिए ये तो है।
उन्नीस मौके दिए।
हाँ थिंक पॉजिटिव हाँ हाँ बताओ।
हाँ हाँ अनिल जी और एक पॉजिटिव बता, चीज़ बताता हूँ। एक चीज़ होती है कोरिलेशन तो वैसे तो या तो आपका वन का कोरिलेशन हो या माइनस वन का हो।
हाँ।
माइनस वन यानी कि नेगेटिव वन यानी कि पॉजिटिव तो नो डाउट S&P और निफ्टी का अगर आप कोरिलेशन देखेंगे तो वन नहीं है, लेकिन 20 साल का कोरिलेशन निकाल के देखेंगे तो 0.1 0.2 के आसपास तो है, यानी कि आप पॉजिटिवली कोरिलेटेड तो हो S&P से। तो इसके लिए आप सोच सकते हैं अगर S&P ने नया लाइफ हाई बनाया तो हम भी बनाते ही जाएँगे।
बढ़िया बात है।
बढ़िया है।
कितना? क्या चांस क्या है हम? इस साल वो पुराने डेटा के बेसिस पे S&P में क्या चांस है?
अनिल जी पुराने डेटा के हिसाब से देखेंगे तो भी अगर मैं देखूँ तो कम से कम 20 से 30 बार तो नया लाइफ हाई जो है वो S&P का बनना चाहिए। और मैं इसके लिए और कन्विंसिंगली बोल रहा हूँ आपको, क्योंकि इसके पहले अगर आप देखेंगे तो 14 से 20 साल का ड्यूरेशन था जब S&P लगातार लाइफ हाई बनाता गया था, और अभी तक करीब करीब सात या आठ साल ही हुए हैं। तो जो गैप फिल करना है अभी भी बहुत बचा हुआ है।
हम्म। चलिए तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो मतलब 2022 के लिए सबसे बढ़िया रिसर्च और आउटलुक वरुण ने बता दिया आपको।
हम्म।
क्यों तेज़ी होनी चाहिए।
बड़ी होनी चाहिए और यूएस में होगी तो फिर भारत में भी अच्छा एक्शन रहना चाहिए।
ये बहुत बढ़िया है। वरुण इसमें एक काम करिए, अभी आपने बता दिया, वैसे तो लोगों ने सबने सुन लिया समझ लिया, लेकिन इसको नए साल में एक बार फिर से बताइए।
हम्म।
हम्म करेंगे।
डेफिनेटली अनिल जी, फिर से कर।
ये बहुत बढ़िया रिसर्च है, बहुत बढ़िया डेटा क्रंचिंग अच्छी की है, ये लोगों को पता चलना चाहिए।
जी।
क्योंकि क्या डर तो सबको वही है कि ग्लोबल खराब ना हो जाए, ग्लोबल खराब ना हो जाए, तो ग्लोबल क्यों खराब नहीं होना चाहिए, पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड के हिसाब से ये आपके सामने।
हम्म।